जुनैद और नासिर केस में एक की गिरफ्तारी परिजनों को 20.5 लाख की मदद और नौकरी देंगे। मंत्री पीटीआई, जयपुर, एक संवाददाता, भिवानी भरतपुर जिले से कथित तौर पर अगवा किए गए दो युवकों के शव हरियाणा के भिवानी जिले में मिलने के मामले में राजस्थान पुलिस ने नामजद आरोपियों में से एक को गिरफ्तार किया है। उसका नाम रिकू सैनी है और वह नूह जिले के फिरोजपुर झिरका का रहने वाला है। कई लोगों से पूछताछ की गई है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पुलिस से सख्त कार्रवाई करने को कहा है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला और इमरान प्रतापगढ़ी ने ट्वीट कर हरियाणा पुलिस सरकार को कटघरे में खड़ा किया। राजस्थान की शिक्षा मंत्री जाहिदा खान स्थिति का जायजा लेने के लिए घाटमीका गांव पहुंची। उन्होंने जान गंवाने वालों के परिवारों को 20.5 लाख 20.5 लाख की मदद दी जाएगी। परिवार से एक सदस्य को नौकरी देने की कोशिश करेंगे। पुलिस ने शुक्रवार को कहा कि नासिर और जुनैद के शव मिले थे। जुनैद का गोवंश तस्करी का पुराना आपराधिक रिकॉर्ड रहा है। उसके खिलाफ अलग अलग थानों में पांच मामले दर्ज हैं। युवक के परिजनों ने पुलिस को दी शिकायत में कहा है कि जिन लोगों ने उनका अपहरण किया वे बजरंग दल के थे। भरतपुर पुलिस ने कहा कि एफआईआर में नामजद आरोपी बजरंग दल से जुड़े हैं, लेकिन अपहरण और हत्या के इस मामले में उनकी भूमिका की अभी जांच की जानी है। बीजेपी ने कहा है कि किसी विशेष संगठन को बदनाम करना अच्छा नहीं है। गुरुवार सुबह दोनों युवकों के शव भिवानी के लोहारू में जली हुई कार में मिले थे। कर रही तलाश, आरोपी मोनू ने जारी किया वीडियो पीटीआई, गुड़गांव। मामले के मुख्य आरोपियों में से एक मोहित यादव उर्फ मोनू मानेसर, बजरंग दल का गुरुग्राम जिला अध्यक्ष और स्वयंभू गौ रक्षा दल का सदस्य है। उसे सात फरवरी को गुरुग्राम के पटौदी पुलिस स्टेशन में दर्ज हत्या के प्रयास के मामले में नामजद किया गया था। मानेसर के डीसीपी मनवीर सिंह ने कहा, क्राइम ब्रांच और पुलिस थाने की टीमें आरोपी मोनू की तलाश कर रही हैं। फरार मनु मानेसर ने एक वीडियो मैसेज जारी कर खुद को बेगुनाह बताया। उसने कहा, इसमें मेरे सहयोगियों और मेरी कोई भूमिका नहीं है, लेकिन राजस्थान पुलिस ने मेरे और मेरे ग्रुप के सदस्यों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। मैं मृतक को जानता भी नहीं हूँ।